हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस क्लास में हम पढ़ेंगे tense and verb forms और बहुत ही इंपॉर्टेंट बेसिक कॉन्सेप्ट्स मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करूंगा। और ये वीडियो सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं। आ, ये इस चैप्टर का पार्ट वन है और इसके जो रिमेनिंग वीडियोस हैं वो आगे के वीडियोस में आप देख पाएंगे। तो चलिए देखते हैं इन कॉन्सेप्ट्स को। देखिए, english में तीन tense होते हैं, ये हम सभी को ऑलरेडी पता है, present tense, past tense and future tense. और इसका सब डिवीज़न होता है, एक tense में चार tense और होते हैं, सिंपल और इंडेफिनिट जिसको हम बोलते हैं, कंटिन्यूस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूस। तो इस तरीके से तीन बेसिक टेंसेस में चार सब डिवीज़न के बाद टोटल बारह टेंसेस होते हैं। और इन बारह टेंसेस को मैं इस पार्ट में एक्सप्लेन करूंगा, इस इस चैप्टर में एक्सप्लेन करूंगा। इसमें मैंने वर्ब फॉर्म पर ज़्यादा मैंने फोकस किया है, बेसिक जो वर्ब फॉर्म्स हैं वो बताई हैं इस क्लास में। और tense का जो रिमेनिंग पार्ट है वो आगे के वीडियोस में आपको मिलेगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स, जैसे ये प्रेजेंट tense के चार एग्जाम्पल दिए हैं। ये प्रेजेंट सिंपल tense है, I teach daily, I am teaching daily, ये प्रेजेंट कंटिन्यूस tense है, ये प्रेजेंट परफेक्ट tense है, I have already taught, और I have been teaching since 1990, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस tense है। तो इनके रूल्स क्या होते हैं ये मैं आपको बाद में डिटेल में बताऊंगा, पहले आप बेसिक समझें। ये पास्ट tense के चार एग्जाम्पल दिए हैं। I taught yesterday, second form आती है वर्ब की सेकंड फॉर्म पास्ट tense में। I was teaching yesterday, ये पास्ट कंटिन्यूस tense है। I had taught before you came, आपके आने से पहले मैं पढ़ा चुका था, ये पास्ट परफेक्ट tense है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट tense होता है एग्जाम्स के लिए। और ये वाला tense भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, past perfect continuous tense. I had been playing for three hours before you came, मतलब पास्ट में जब आप आए थे उस समय मैं पिछले तीन घंटे से खेल रहा था। तो ये दो tense काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये है फ्यूचर के example, I shall teach, he will teach, he will be teaching tomorrow. And इसमें ये वाला tense काफ़ी इंपॉर्टेंट है, future perfect. By this time tomorrow he will have reached Agra. By का जो प्रयोग करते हैं हम परफेक्ट tense में करते हैं, ये आप ध्यान रखिए। और बाय यहाँ पर लगा हुआ है तो इसलिए इसमें will have का प्रयोग होगा, ठीक है। और जो नेक्स्ट सेंटेंस है, लास्ट सेंटेंस है, next year on third July, अगले साल तीन जुलाई को वह यहाँ पर तीन साल से पढ़ा रहा होगा। तो ये जो tense है नीचे वाला, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हालांकि इसका प्रयोग स्पोकन english में तो ना के बराबर ही होता है और रिटन english में इसका प्रयोग होता है। ये वाला जो tense, ये वाला जो tense है फ्यूचर परफेक्ट, ये वाला जो tense है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से।
अब यहाँ पर हम कुछ बेसिक वर्ब फॉर्म्स पढ़ेंगे। जैसे अबाइड का फर्स्ट फॉर्म अबाइड है, सेकंड फॉर्म अबोर्ड है और थर्ड फॉर्म अबाइडेड है। english में वर्ब की तीन फॉर्म होती हैं। फर्स्ट फॉर्म आप बोल सकते हैं प्रेजेंट फॉर्म, पास्ट फॉर्म बोल सकते हैं सेकंड फॉर्म, और एक होती है थर्ड फॉर्म जिसको हम बोलते हैं पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, ठीक है, जिसमें नॉर्मली ई डी लगा रहता है। और ये ई डी वाली जो फॉर्म होती है इसको हम एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ करते हैं। तो कैसे यूज़ करते हैं इसको अभी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आप समझिए कि अबाइड का मतलब क्या है। एक तो अबाइड के इसके तीन मतलब हैं। एक है अबाइड का मतलब नियम या कानून को मानना, जिसके बाद अबाइड बाय आता है। एक इसका मतलब है सहन करना, और एक इसका मतलब है कहीं पर रहना। ये तीन मतलब हैं इसके, और ये तीन सेंटेंस मैंने यहाँ पर इसके दिए हुए हैं। I said I would abide by their decision, मतलब मैंने कहा कि मैं उनके डिसीजंस को, उनके डिसीजन को मानूंगा। If there is one thing I can not abide it is a lack of discipline. यदि कोई एक चीज़ है जिसको मैं सहन नहीं कर सकता वो तो वो है डिसिप्लिन की कमी, अनुशासन की कमी। Many unskillful man do abide in our city of London. काफ़ी सारे अनस्किल्ड मैन यहाँ पर रहते हैं। तो ये इसका मतलब है। अबाइड के ये तीन मतलब मैंने आपको बताए हैं। अराइज का मतलब है इमर्ज होना, किसी चीज़ का निकल के आना। अराइज का मतलब राइज भी होता है, मतलब बेड से उठना, उसको भी हम अराइज बोलते हैं। बेयर का मतलब सहन करना। देखिए बेयर का मतलब सहन करना भी होता है। और देखिए दो मतलब हैं बेयर के, इसको आप ध्यान से समझिए। इसका एक मतलब है पैदा होना, ठीक है, जैसे मैं ग्वालियर में पैदा हुआ था, जैसे मैं आगरा में पैदा हुआ था, तो उस सेंस में इसकी तीनों फॉर्में ये वाली हैं, बेयर, बोर और बॉर्न, ठीक है। इसको बियर नहीं बोलते हम, बेयर बोलते हैं इसको, बेयर, बोर और बॉर्न। तो बॉर्न इसकी थर्ड फॉर्म है, और बॉर्न का प्रयोग हम केवल पैसिव वॉइस में ही करते हैं। जैसे मैं हमेशा बोलूँगा I was born in Gwalior, I was born in Jaipur, ठीक है। तो इसका प्रयोग बॉर्न का हम पैसिव वॉइस में ही करते हैं। इसका यहाँ पर ये मीनिंग लिखा हुआ है ब्रिंग फोर्थ और प्रोड्यूस, पैदा करना या आगे लाना उसको। और एक बेयर का ये दूसरा मतलब है, इसका मतलब है सहन करना या किसी चीज़ को कैरी करना। तो उस सेंस में इसकी फॉर्म जो थर्ड फॉर्म होगी वो ये होगी, B O R N E, borne, carry करना या सहन करना। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके बेस पर काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। और बॉर्न का प्रयोग हम हमेशा पैसिव वॉइस में करते हैं। मैं ऐसे नहीं बोल सकता कि I am I born, I am born तो पैसिव वॉइस हो जाएगा। I was born, I was born in Gwalior, ये सही है, लेकिन आई बॉर्न ऐसे नहीं बोल सकते, या इसका प्रयोग पैसिव वॉइस, इसका प्रयोग एक्टिव वॉइस में नहीं होगा। ये हमेशा आप ध्यान रखिए, बॉर्न का प्रयोग हमेशा पैसिव वॉइस में ही होगा। बीट का मतलब किसी व्यक्ति को मारना या पीटना। बिकम, बिकेम, बिकम, ये सेकेंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म सारी दी है। बिगेट का मतलब प्रोड्यूस करना, पैदा करना, ठीक है। बिगॉट सेकेंड फॉर्म है और बिगॉटन इसकी थर्ड फॉर्म है। तो tense के बेसिक्स बताने से पहले मैं आपको यहाँ पर ये कुछ फॉर्म्स बता रहा हूँ, तभी जब आप ये सारे बेसिक फॉर्म्स समझ लेंगे तभी आपको tense के जो बेसिक रूल्स है वो अच्छे तरीके से समझ में आएंगे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं, ये इनके बेस पर काफ़ी सेंटेंसेस, सेंटेंस करेक्शन के, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के और फिलर्स के आते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ और फॉर्म्स दी हैं, जैसे बिगिन सेकेंड फॉर्म होगा बिगेन और थर्ड फॉर्म होगा बिगन। ये फॉर्म्स आपको अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। बिहोल्ड का मतलब होता है किसी चीज़ को देखना या निहारना, उसको हम बोलते हैं बिहोल्ड। बिहेल्ड इसकी सेकेंड फॉर्म है और बिहेल्ड इसकी थर्ड फॉर्म है, इसको हम बेहोल्डन भी बोलते हैं। यहाँ पर लिखा है ऑल्सो बेहोल्डन। बिसीच का मतलब है इम्प्लोर करना, बैक करना, आ, किसी से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करना, उसको हम बिसीच बोलते हैं। ये सेकेंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म है, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है। अब देखिए ये, ये इंपॉर्टेंट है। और बिड, एक बिट का मतलब होता है बोली लगाना और एक बिट का मतलब होता है आज्ञा देना या गुड बाय कहना। तो उस सेंस में इसकी तीनों फॉर्में ये लिखी हुई हैं, बिड, बेड और बिडन। और बोली लगाने के सेंस में इसकी तीनों फॉर्में सेम रहेंगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आप अच्छे तरीके से सीखिए। बॉर्न का यहाँ पर मैंने बताया है, I was born at an early age, ठीक है। तो एक ये सेंटेंस दिया है, ये पैसिव वॉइस में यूज होगा। इस बॉर्न का मतलब होता है कैरी करना, जैसे this virus is air borne, मतलब ये वायरस एयर से फैलता है, एयर बॉर्न है ये। This terrible customer service can not be borne, मतलब इस आ, बेकार कस्टमर सर्विस को सहन नहीं किया जा सकता। तो सहन करने के सेंस में देखिए यहाँ पर बॉर्न का प्रयोग हुआ है, जो कि सही है। ये करेक्ट का निशान लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये वाला जो बॉर्न है इसका मतलब होता है स्मॉल स्ट्रीम या पानी की छोटी सी धारा। तो इस तरीके से बॉर्न और बॉर्न का प्रयोग होगा। और यहाँ पर बिड के मैंने कुछ सेंटेंसेस दिए हैं। He says he bid for the Valiant because he was impressed by the club's infrastructure. तो बिड यहाँ पर सही है, इसका प्रयोग हुआ है बोली लगाने के सेंस में। और ये गुड बाय में बेड, बेड हम लिखेंगे, ये सही है। और क्या देने के सेंस में ये बेड सही है। I bid on the expensive painting yesterday, ये सही है बिड यहाँ पर, ये सारे सेंटेंसेस सही हैं।
कुछ और फॉर्म देखते हैं यहाँ पर। बाइंड का मतलब होता है बांधना या अटैच करना, बाउंड और बाउंड इसकी फॉर्म्स होंगी। बाइट का मतलब जैसे सांप काट लेता है या या कुत्ता काट लेता है या कोई भी कीड़ा आपको काट लेता है, उसको हम बाइट बोलते हैं। तो बिटन इसकी थर्ड फॉर्म होगी। ब्लीड माने खून निकलना, ये third form, second form, third form, ये सेकंड फॉर्म, ये थर्ड फॉर्म। <clears throat> ठीक है, ये ब्रेक, ब्रोक, ब्रोकन, ये सेकंड फॉर्म, ये थर्ड फॉर्म। ब्रिंग मतलब लाना, brought, brought, second form, third form. Built, built और बिल्ट, ये सेकंड फॉर्म और ये थर्ड फॉर्म। बर्न का मतलब जलना, बर्नट। अब देखिए ये ये एंटी वाली जो फॉर्म होती है ये ये पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, इसको हम एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ करते हैं, जैसे ब्रोकन, ब्लोन, ब्लेड, इसका भी मैं बताऊंगा आपको डिटेल में। जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से हम थर्ड फॉर्म को एडजेक्टिव की तरह यूज़ करते हैं। जैसे एडजेक्टिव यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन किया है, एडजेक्टिव को एडजेक्टिव पार्टिसिपल जो होता है english में वो एक्चुअली एडजेक्टिव ही होता है। देखिए प्रेजेंट पार्टिसिपल, जैसे प्रेजेंट पार्टिसिपल में आईएनजी फॉर्म लगी रहती है और पास्ट पार्टिसिपल में ईडी या ईएन फॉर्म होती है, और दोनों ही ये एडजेक्टिव होते हैं। एडजेक्टिव का मतलब है ये किसी भी नाउन की विशेषता बताते हैं। जैसे रनिंग टैप, चलता हुआ नल, तो नल कैसा है? नल चलता हुआ है, बहता है, ठीक है, तो इसलिए रनिंग यहाँ पर रनिंग जो हुआ वो एडजेक्टिव हुआ। टायर्ड मैन, मैन कैसा है? थका हुआ है, तो टायर्ड जो हुआ वो एडजेक्टिव हुआ, क्योंकि ये मैन की विशेषता बता रहा है। तो ईडी वाले जो फॉर्म होते हैं वो सारे एडजेक्टिव होते हैं। जैसे टायर्ड है, बॉर्न है, बिरीव्ड है। बिरीव्ड मतलब दुखी, ब्रोकन मतलब टूटा हुआ, बिल्ट मतलब बना हुआ, ब्रेड मतलब जिसका पालन पोषण हुआ है, ठीक है, बर्न्ट मतलब जला हुआ, बस्ट मतलब फटा हुआ, इल गॉटन मतलब जैसे इल गॉटन मनी हम बोलते हैं, बुरे बुरे तरीके से कमाया गया पैसा। रिटन, स्पोकन, ये ई एन और ई डी वाले जो फॉर्म होते हैं ये होते हैं एडजेक्टिव फॉर्म। तो इसकी करेक्ट फॉर्म आपको पता होना चाहिए। जैसे टायर्ड मैन, ये सही है। वाटर बॉर्न, वाटर से पैदा होने वाली डिजीज, बिरीव्ड विडो। तो इसमें आप देखिए ध्यान से कि नाउन की विशेषता एक एडजेक्टिव इसमें बता रहा है। मैन है यहाँ पर, यहाँ पर वाटर है, यहाँ पर विडो है, यहाँ पर टॉय है, यहाँ पे क्वालिटी है, यहाँ पर मैन है, यहाँ पे हाउस है, यहाँ पर english है, स्पोकन एडजेक्टिव है, यहाँ पर बर्नट एडजेक्टिव है, यहाँ पर ब्रेड एडजेक्टिव है, यहाँ पर बिल्ट एडजेक्टिव है। तो इस तरीके से, और इन वर्ड की जगह अगर यदि आप दूसरा वर्ड को यूज़ करेंगे तो वो सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। तो इसको आप ध्यान से समझिए, ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है particularly examination point of view के लिए। यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं। I saw a burnt house and a tired man there, ठीक है। I am good at, यहाँ पर मैंने बताया है कि किस तरीके से इनका यूज़ होगा, रिटन english, और ये सारे मैंने सेंटेंस बताए हैं जिसमें नाउन के साथ एडजेक्टिव का प्रयोग हुआ है।
ठीक है, तो इनको आप आराम से पढ़ लीजिए। ये इस तरीके से ये सारे करेक्ट सेंटेंसेस हैं। इसमें यदि आप थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करेंगे तो वो सेंटेंस गलत हो जाएगा। जैसे यहाँ पर आप बॉर्न की जगह बी ओ आर एन कर दें तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि डिजीज़ के लिए बता रहे हैं आप, वाटर, वाटर बॉर्न डिजीज़ है ये, ठीक है। और बिरीव्ड विडो, इसकी जगह बिरीविंग कर देंगे तो ये गलत हो जाएगा। बिल्ट क्वालिटी, ये बिल्ट की जगह build B U I L D कर देंगे तो गलत हो जाएगा। वेल, वेल ब्रेड की जगह और कुछ कर देंगे तो गलत हो जाएगा। इस तरह से आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। ब्रोक टॉय कर देंगे तो ये गलत हो जाएगा, ब्रोकन टॉय सही है। तो इस तरीके से आपको इसको, इस कॉन्सेप्ट को समझना है। यहाँ पे मैंने कुछ और वर्ड दिए हैं। कट की तीनों फॉर्में समान रहती हैं। डील मतलब सामना करना, डिग मतलब खोदना, डू माने कोई काम को करना, ड्रॉ माने खींचना या पोर्ट्रे करना, ड्रिंक माने पीना, और ड्रंक जो है वो एडजेक्टिव है। जैसे यदि मैं बोलूं कि ही इज़ ड्रंक, तो इसका मतलब होगा कि वह पिया हुआ है, उसने शराब पी हुई है, ही इज़ ड्रंक। और ड्रंकन भी हम बोलते हैं, ड्रंकर्ड भी हम बोलते हैं। ड्रंकर्ड होते हैं जो, जो जिनको लत लगी हुई होती है पीने की, ड्रंकर्ड, पियक्कड़ जिसको हम बोलते हैं। और ड्रंक भी बोल सकते हैं, ड्रंकन भी हम बोल सकते हैं इसको। यहाँ पर मैंने कुछ गलत और सही सेंटेंसेस दिए हैं, आपको आइडिया होगा कि किस तरीके से इनका यूज होता है। It was a drawn match, वो मैच कैसा था? ड्रॉन था। मैच यहाँ पर नाउन है, तो यहाँ पर आपको एडजेक्टिव फॉर्म चाहिए और एडजेक्टिव फॉर्म होगी ड्रॉन, तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका ड्रॉन। ड्रू मैच नहीं होगा, ड्रू से गलत हो जाएगा सेंटेंस। कट की तीनों फॉर्में समान रहती हैं, तो इसलिए यहाँ पर कट आएगा, इसलिए ये सेंटेंस मैंने गलत इंडिकेट किया है कि ये सेंटेंस गलत है, ठीक है। I drank filtered water, water कैसा था? फिल्टर्ड था वो, ठीक है। तो फिल्टर्ड क्या हुआ? एडजेक्टिव हुआ यहाँ पर, क्योंकि ये वाटर की विशेषता बता रहा है। ही इज ड्रंक, ठीक है, तो ये एडजेक्टिव हुआ यहाँ पर। This match will be telecasted, ये कास्टेड की फॉर्म ईडी नहीं आता इसमें, केवल टेलीकास्ट हम बोलते हैं, इसलिए सेंटेंस सही है। और ये आगे नीचे देखिए आप, I bid on the bungalow yesterday, मैंने बंगलो पर बोली लगाई, तो बोली लगाने के लिए हम ये वाली फॉर्म यूज़ करेंगे, ये वाली फॉर्म यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए ये वाला सेंटेंस गलत है और ये वाला सेंटेंस सही है। The child cried and clung to its mother, मतलब बच्चा रोया और अपनी मदर से लिपट गया। तो क्लंग यहाँ पर आएगा, क्लिंग नहीं आएगा, क्योंकि ये पास्ट tense में है, क्राइड पास्ट tense में है, ये क्राइड पास्ट tense में है तो ये भी पास्ट tense में आएगी, तो इसलिए ये सेंटेंस आपका सही है और ये वाला सेंटेंस आपका ये वाला गलत है। तो इस तरीके से इनको आपको देखना है।
ड्राइव का सेकेंड फॉर्म होता है ड्रोव और ड्रिवन। डोएल, डोएल के तीन चार मतलब हैं। डोएल का मतलब रहना भी होता है, डोएल का मतलब पास्ट में जीना या पास्ट की बातें करते रहना, ठीक है। या डोएल का एक मतलब और होता है कि किसी सब्जेक्ट पर डिटेल में बोलना, वो भी डोएल होता है। तो अलग अलग तरीके से इसका यूज हो सकता है। देखिए ये फॉल इंपॉर्टेंट है, फॉल और राइज इंपॉर्टेंट है। एक होता है गिरना और एक होता है गिराना। तो गिरने के सेंस में ये वाली फॉर्म आएंगी, गिराने के सेंस में ये वाली फॉर्म आएंगी, ठीक है। राइज माने उठना, उठने के सेंस में ये वाली वर्ब आएंगी, उठाने के सेंस में ये वाली वर्ब आएंगी। तो बहुत ध्यान से इन वर्ब को आप आराम से सीखिए। इस वीडियो को आप दो तीन बार देखेंगे तो ये सारी वर्ब फॉर्म आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएंगी। यहाँ पर मैंने कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, इसकी मदद से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। रेज योर हैंड्स, अपने हाथ उठाओ। तो यहाँ पर रेज सही होगा, राइज नहीं होगा, क्योंकि राइज माने होता है उठना और मैं बोल रहा हूं अपने हाथ उठाओ, तो इसलिए रेज यहां पर सही होगा। I have got a salary raise, यहां पर रेज होता है, ठीक है। अब देखिए रेज योर लिविंग स्टैंडर्ड, अपना लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ाओ, उठाओ, तो उठाने के लिए हम रेज बोलेंगे। राइज का मतलब होता है कि वो चीज़ अपने आप ऊपर उठ, उठ रही है। रेज का मतलब है कि हम उसको उठा रहे हैं। ये बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझिए। राइज का मतलब है अपने आप उठना और रेज का मतलब है उसको किसी प्रयास के द्वारा उठाना, ठीक है। वी शुड राइज अर्ली, ठीक है, तो यहाँ पर राइज आएगा। Early to bed and early to rise, यहाँ पर राइज आएगा। ये मैंने सही आंसर बगल में लिखे हैं। प्राइसेस आर राइजिंग, मतलब प्राइस अपने आप बढ़ रही है, हम उनको बढ़ा नहीं रहे हैं, तो इसलिए राइजिंग आएगा। ही फेल्ड, अब यहां पर क्या आएगा? सम ट्री यस्टरडे, ठीक है। He felled some trees yesterday, उसने कल कुछ पेड़ गिराए, गिरे नहीं अपने आप पेड़, उसने गिराए, तो इसलिए फेल्ड आएगा यहां पर, ठीक है। और he fell from the top, वह अपने आप ऊपर से गिर गया, उसको गिराया नहीं, वो अपने आप गिर गया, तो इसलिए यहां पर फेल आएगा। तो ये भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस है, इनको आप बार बार पढ़िए और ये कॉन्सेप्ट आप क्लियर करिए। यहाँ पर मैंने ये डोएल के सेंटेंसेस दिए हैं और तीनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं। He was dwelling in poverty, मतलब वो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में रह रहा था। ड्वेलिंग का मतलब उस पर्टिकुलर सिचुएशन में रहना, वह गरीबी में अपना जीवन जी रहा था। He was dwelling in poverty. He dwelled on the need to trim the budget, मतलब उसने काफ़ी डिटेल में बोला कि बजट को ट्रिम किया जाए, कम किया जाए। He dwelled on the need to trim the budget, ये सेंटेंस सही है। He kept dwelling on what went wrong, मतलब वह पुरानी बातें सोचता रहता था कि क्या चीज़ गलत हुई, उसके बारे में वह ड्वेल करता रहता था, और ड्वेल के बाद यहाँ पर ऑन लगाया है जो कि सही है।
तो ये पार्ट वन था tense का, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने बताए और कुछ बेसिक वर्ब फॉर्म इसमें मैंने आपको बताए हैं। आगे का tense का आगे का पार्ट आप नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे, तो उसमें मैं tense के बेसिक रूल्स और कुछ वर्ब फॉर्म आपको बताऊंगा। तो इतना आप समझिए, इसको आप ध्यान से पढ़िए, ध्यान से सीखिए और नेक्स्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर आप मुझे अपना फीडबैक दे सकते हैं कि कैसा लगा आपको ये वीडियो, कोई गलती लगी हो, कोई एरर लगी हो, कोई स्पेलिंग मिस्टेक लगी हो तो उसको ज़रूर आप पॉइंट आउट करें और मुझे बताएं इस ईमेल आईडी पर, मैं डेफिनेटली उसको अप्रिशिएट करूंगा। और English Advantage ग्रुप है फेसबुक पर, उसको आप ज्वाइन करें क्योंकि वहाँ पर मैं सारे नोटिफिकेशंस भेजता रहता हूँ। So thank you very much for watching this video. Thank you.